आज जो मैं आपसे बात करने जा रही हूँ वो टिकाऊ खेती के ऊपर है, क्योंकि अगर आप टिकाऊ खेती करते हैं तो आप साल भर साल इसको अपना सकते हैं और इससे फ़ायदा पा सकते हैं। और टिकाऊ खेती कैसे की जाए, आपने सुना होगा ऑर्गेनिक फार्मिंग कहते हैं, ज़ीरो बजट फार्मिंग कहते हैं। हम लोग जो बोलते हैं, हम लोग कहते हैं कि कम से कम लागत में खेती करें और ऐसी खेती करें जिससे आप अपनी मृदा जो है, आपकी जो मिट्टी है, उसको भी अच्छे से उसकी देखभाल करें, मृदा की गुणवत्ता को बढ़ा सके और जो पर्यावरण है उसको भी अच्छे से बेहतर बना सकें। छोटी सी बातें हैं इसमें। एक तो हम लोग आपको बीबीएफ की पद्धति आपने कई एपिसोड में देखी होगी कि हमारे यहाँ से उसको, उसकी अनुशंसा करी जाती है। अगर आप बीबीएफ, आपके पास सीड ड्रिल है तो सीड ड्रिल में ही किनारे पे आप जो है बीबीएफ के जो आप फरो बनाते हैं या जो नाली बनती है उसका जो है उसको उसमें ही संशोधन करके उसमें ये नालियाँ बनाने की जो यंत्र है उसको लगाया जा सकता है। वो उसके लिए भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। इस बीबीएफ पद्धति से जब आप लगाते हैं तो जो आपका खेत की जो एक पेड़ से दूसरे पेड़ की दूरी है वो आपकी सुनिश्चित करी जा सकती है। बीच में जो नालियाँ बनती है उससे जो हवा का भी आवागमन होता है और जो धूप भी पड़ती है उससे आपको ज़्यादा पैदावार भी मिल सकती है। दूसरी बात इसमें सबसे जो हमारे लिए ध्यान रखने वाली बात यह है कि जब सोयाबीन की खेती करने के बाद आप सोयाबीन के पौधे निकाल देते हैं तो हम लोग उसमें कोई दोबारा से ना तो उस खेत को जोतते हैं, ना उसमें हम लोग इसका पलावा करके या कोई भी इस तरह की कोई भी पद्धति उसमें नहीं करते हैं। ये टिकाऊ खेती के अंतर्गत इस तरह की पद्धति आती है। तो आपने निकाल लिए अपने पौधे और उसी में फिर से आप दोबारा, अगर मान लीजिए आपके खरपतवार बहुत ज़्यादा हैं तो आप किसी भी खरपतवार नाशक का स्प्रे कर सकते हैं, उसमें उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आप मिट्टी को जब उलट पलट करते हैं तो जो बीज होते हैं खरपतवार के वो दब जाते हैं और दोबारा से आप जब फिर पलटते हैं तो वो बीज ऊपर आके फिर खरपतवार उगने लग जाते हैं। तो जब हम मिट्टी को ज़्यादा हिलाएंगे डुलाएंगे नहीं तो उसके बाद खरपतवार आप तीन चार साल में अगर आप देखेंगे तो आपके खरपतवार की संख्या जो है वो कम कम होती ही जाएगी, बढ़ ऐसा आप देखने को आपको मिलेगा। और जो मैंने आपको बताया कि मिट्टी की गुणवत्ता बढ़ जाती है, उसमें थोड़ा सा भुरभुरापन भी आ जाएगा अपने आप से। और यदि आपको लगता है कि बहुत ज़्यादा ठोस हो रही है और ठीक से आपका ट्रैक्टर नहीं चल पा रहा है, उसमें आपकी पूरी ठीक से बुआई नहीं हो पा रही है, तो तीन या चार साल में ये अनुशंसित भी है कि हर तीसरे चौथे साल एक गहरी जुताई वो आपने एक और आपको देखने को मिलेगा कि एक पद्धति है जो गहरी जुताई करके अपने खेत को आप ठीक कर सकते हैं, लेकिन हर साल इसकी जुताई करना आवश्यक नहीं है। और ये हमने ना कि अपने ही फार्म में इसको प्रदर्शित किया है और इसकी इसको देखा है, बल्कि हमारे किसान कुछ हैं जिसमें हमने अपने डेमोन्स्ट्रेशंस लिए थे, वहाँ भी हमने इस पद्धति को तीन साल से हम कर रहे हैं और बहुत ही इसके बेहतर रिजल्ट्स आ रहे हैं। तो मेरी आप सबसे यही विनती है कि जितना आप मिट्टी को और हम जितने भी जलवायु है उसको जितना हम बचा सकते हैं उतना बचा के चलें, ताकि हमारी जो खेती है वो टिकाऊ हो सके और साल भर साल हम उससे ज़्यादा पैदावार ले सके और अपनी लागत कम कर सके। नमस्कार।